Welcome to fitness with tasty food. आज मैं शेयर कर रही हूँ Palak moong ki daal. इसके लिए सबसे पहले मैंने पालक को कट कर लिया है। यहाँ मैंने हाफ़ के जी पालक लिया। पालक की क्वांटिटी को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर तीन टमाटर ले लिए हैं, तीन हरी मिर्च, पाँच से सात गार्लिक क्लोव्स और हाफ़ इंच अदरक को ले लिया है। और इन तीनों चीज़ों को मैं इसमें दरदरा ग्राइंड कर लूँगी। मैं इसे बिना पानी डाले ही ग्राइंड कर रही हूँ। इस तरह से आपको इसे बना लेना। आप चाहे तो चॉपर की हेल्प से चॉप भी कर सकते हैं। फिर यहाँ मैंने कुकर में वन टेबल स्पून हीट कर लिया है।
ऑयल को।
इसमें हाफ़ टेबल स्पून जीरा डाल दिया है और एक पिंच मैंने यहाँ डाला है हींग। फिर जो अदरक मिर्ची का पेस्ट मैंने बनाया था उसे भी इसमें डाल देना है और थोड़ा सौटे कर लेना है एक से दो मिनट तक। अब इसके बाद मैं इसमें दो टमाटर की प्योरी ऐड कर रही हूँ। ये रेसिपी अगर आप वन पर्सन के लिए बनाते हैं तो one tablespoon oil enough है और अगर क्वांटिटी आप बढ़ाना चाहते हैं उसकी पर्सन के हिसाब से तो उसे बढ़ा भी सकते हैं। अभी टमाटर को अच्छे से सौटे कर लिया है मैंने। दो मिनट लगेंगे आपको इसे सौटे करने में। इसके बाद मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर इसमें डाल दिया है और रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ मैं यहाँ पे one tablespoon. One tablespoon मैंने यहाँ पर अमचूर पाउडर डाला है। इन तीनों मसालों को भी इसमें सौटे कर लेना है। अब मैं ऐड करूँगी इसमें पालक। सारी पालक मैं इसमें डाल दूँगी। Palak moong ki daal tasty तो है ही, healthy के साथ साथ ये weight loss में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है। आप इसे ज़रूर इंक्लूड करें अगर आप weight loss करना चाहते हैं तो। काफ़ी ज़्यादा हाई इन प्रोटीन है और खाने में भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब ये पालक को अच्छे से सौटे कर लूँगी मैं टमाटर के पेस्ट के साथ। एक से दो मिनट इसे लगेंगे सौटे करने में यहाँ पर। Palak moong ki daal बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में, आप इसे ज़रूर ट्राई करो। कमेंट करके बताएं मुझे कि रेसिपी आपको कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर भी करिए। इसी और भी healthy दाल की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अवेलेबल है जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देख सकते हैं आप पालक को अच्छे से भून लिया है मैंने। अब यहाँ पर मैंने मूंग दाल ली है एक कप, इसको सोक कर लिया था मैंने ओवरनाइट। आप चाहें तो एक या दो घंटे के लिए भी इसे सोक कर सकते हैं। अब ये सारा मूंग दाल इसमें मिक्स कर दूँगी मैं पालक के साथ और एक से दो मिनट के लिए इसे भी सौटे कर लें आप। ये सौटे करने का स्टेप जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे रेसिपी में एक अलग ही फ्लेवर आ जाता है, तो आप इसे ज़रूर फॉलो करें। Dal palak की recipe को आप राइस के साथ, चपाती के साथ, किसी के साथ भी ले सकते हैं।
रेसिपी आप स्प्लिट मूंग दाल या वोल मूंग दाल कोई भी दाल से बना सकते हैं।
मैं यहाँ पर डालूँगी नमक। यहाँ मैंने वन टेबल स्पून नमक ले लिया है, इसे डाल देना है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं और अगर weight loss कर रहे हैं तो यहाँ पर सेंधा नमक का यूज़ करें आप या पिंक सॉल्ट का, तो वो weight loss में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। मैं यहाँ पे पानी ऐड कर रही हूँ। यहाँ मैंने वन कप पानी इसमें ऐड किया है।
दाल को ऑलरेडी मैंने सोक किया था ओवरनाइट, तो इसे पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब ये पानी को दाल में अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसे तीन विसल आने तक मैं इसे पका लूँगी कवर करके। अब पैन को हीट करके मैंने वन टेबलस्पून घी यहाँ पर डाल दिया इसमें। इसे हीट होने देना है। फिर इसमें दो लाल मिर्च को डाल दिया है मैंने, लाल खड़ी मिर्च। के बाद मैं इसमें कुछ धनिया के पत्ते डाल रही हूँ। इसमें घी में डालने से एक अलग ही फ्लेवर आता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। फिर यहाँ पे one tablespoon red chilli powder मैंने इसमें डाल दिया है। आप चाहें तो इस स्टेज पे पालक को डाल के भी पका सकते हैं, अगर प्रेशर कुक नहीं करना चाहते उसे तो आप इसी तरह इसे तड़के में डाल के भी पका सकते हैं। तो अभी ये दाल भी पक चुकी है, देख सकते हैं आप। इसमें भी मैंने थोड़ा सा धनिया डाल दिया है कट करके। इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैं और एक सर्विंग बाउल में मैंने इसे निकाल लिया है। अब जो तड़का मैंने रेडी किया है वो इसके ऊपर मैं ऐड कर दूँगी और इसे गरम-गरम सर्व करें। Thank you so much for watching this video.